तो गाइस मैं हुआ इश और आप देख रहे हैं रेसल इंडिया स्वागत आपका आज की इस वीडियो में और आज से अल्मोस्ट एक महीने से भी जाधा अपतो हो गया थोड़ा सा मैंने बोला था कि AEW को देखेंगे मैं वापिस देखना शुरू किया था कि All In तक इसको वीडियो करेंगे और वीडियो काफी और रहने वाली है क्या अभी दिक्कत है मुझे इसके अंदर दिखते हैं क्या चीज़े पॉजिटिव हैं और यहां से किस डारेक्शन में AEW को जाना चाहिए वह हम डिसकस करेंगे लेकिन आप लोगों से मैं कॉमेंट्स मांगना चाह है अभी वीडियो को नीचे जाके कॉमेंट करें कि आपके क्या थौट्स हैं और इलीट रेस्लिंग लेकिन इससे पहले कि इस रिव्यू के अंदर हम जाएं ब्राइन डैनियल सन ने कमाल की मोवमेंट हमें आल इन के एंड में तो दी लेकिन 10 साल पहले WWE के अंदर जोगा थ इस तरीके से डैनियल ब्राइन ने अपनी वो जर्नी तेह करी थी तोवर्ड़्स अधे घंटे का है और गूसबंप मैं आपको गैरेंटी करता हूं अगर आप वो जाके सुनेंगे तो लिंक इस अंदर टॉप अपिक एपिसोड नमबर टू अब अपने इस रिव्यू को हम स्टार्ट करते हैं और टोनी खान ने एड़ अलिन के बाद बोला कि एक साल पहले जहां पर हमारी कंपनी थी वर्सिस अब बहुत बढ़िया हो चुकी है बैक स्टेज महाल बहुत अच्छा हो चुका एक साल से पहले जो था और अब सूपर स्टार्स जो यहां पर हैं वो य आज हम उससे बैटर हैं तो मुझे उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है जो टोनी खानों ने बोला और अलिन की अब हम बात करें तो आपको रिव्यू तो पता ही है चैनल पर आ गया है उसका भी मैं लिंक दे दूँगा या आप जाके चैनल पर जरूर चेक आउट कर सकते हैं लेकिन इस पेपर व्यू को देखके मुझे लगता है कि one of the best पेपर व्यू if not the best पेपर व्यू था AEW की history का और इससे है पता लगा कि कैसे AEW भी वो capability रखते कि moments दे सकें अपनी production quality को way better कर सकें अगर वो चाहें तो उनके पास सारे resources हैं वो करने के लिए तो आज के इस review को मै मुझे लगता है काफी improved हैं AEW में और finally मैं आपको अपना review दूँगा कि मेरे साब से अभी मैं कहा stand करता हूं और क्या अब से आपको AEW की वीडियो चैनल पर देखने को मिलेंगी या फिर नहीं तो आप एंट तक जरूर देखते नहीं चैनल पर नहीं तो subscribe कर लें because the content will just keep getting better on Wrestle India तो start करते हैं इसको अपने issues से और भाई मेरे को ऐसा लगता है कि यह जो CMLL, AAA और ROH के साथ mix up हो रहा है ना जबकि ROH तो AEW ने खरीद ली है लेकिन बागी promotions को mention करना उनके title अपने show में लेके आना definitely AEW के roster को help करता है कि outside forbidden door open है तो कोई भी आ सकता है लेकिन मुझे नहीं लगता कि उससे जो रोज देखने वाले हैं जो weekly देखने वाले हैं वो उसके लिए जाधा care करते हैं because वो बंदा कभी आ रहा है कभी नहीं आ रहा है तो मुझे लगता है कि पहला तो यह issue है कि भाई कभी कभी करो तो ठीक है एक forbidden pay-per-view जब तुम्हारा आ रहा है तब तुम वो चीज कर लो एक महीने के लिए तो बढ़िया पर पूरे साल वो I don't think होना चाहिए दूसरी चीज मुझे ऐसा लगता है कि कुछ titles AEW के TV पर अभी हैं जिनकी value create करने में बहुत जाधा struggle कर रहे हैं जबकि उनके पीछे बड़े-बड़े stars हैं पहला example है Mercedes Monaco और उनकी TBS Championship का जबकि decent feud, average feud उनकी Brit Baker के साथ रही उस title की value कभी मुझे उतनी जाधा दिखी नहीं ऐसा नहीं था कि अभी यह title किसके पास जाएगा तो super stars की value title से जाधा है और वो एक problem हो जाती है बिकॉस long run में title की value कुछ रहती नहीं है दूसरा example है इसका continental championship जो कि currently Okada के पास है और Okada के अगर हम बात करेंगे तो सारे लोग बोलेंगे one of the best of all time wrestlers अगर सिर्फ wrestling के हम बात करें especially जो Japan से US में आया है और जिस level पे वो perform कर रहे हैं easy नहीं होता किसी के लिए भी लेकिन उनके title की value वैसी नहीं है जो एक Okada के title की value होनी चाहिए AEW के number of titles बहुत जादा है maybe वो एक इतनी बड़ी problem नहीं है because roster भी बहुत बढ़ा है लेकिन title की value इतनी नहीं होना वो I think एक major issue है और एक और example अगर दिया जाए तो वो trios championship का है जो कि I hope अब improve करी जाएगी क्योंकि Blackpool combat club के पास वो आ चुकी है इसके बाद बात करते हैं तो concept of collision और rampage वह honestly मुझे आज तक समझ आया नहीं अब WWE के comparison में हमने एक video बनाई थी कुछ दिन पहले वो आपको end screen में मिल जाएगी वो आप जरूर जाके check out करें कि वे AEW से क्यों WWE better इसके बारे में हमने बात करी थी और WWE में Raw और SmackDown की जब हम बात करते हैं तो clear भी पता है कि कौन सा roster कि show पे है क्या story चल रही है collision में जबकि ऐसा में भी हो रहा होगा लेकिन इतना अच्छा कुछ नहीं हो रहा कि मैं collision अलग से time निकाल के देखू और जितनी अच्छी dynamite चल रही है मुझे नहीं लगता कभी कोई ऐसे सोचता भी है कि collision एक B show है उसको भी हमें देखना है वहाँ पे भी stories को follow करना है तो AEW को या तो concept clear करना पड़ेगा कि कौन लोग कहां पे हैं कौन से stories कहां चलेंगी या तो तुम overlap मत करो या फिर तुम उसको अलग रखो क्योंकि I don't think कोई 3-3 show जाके AEW के देख रहा है पर उसका result उन्हें मिल नहीं रहा है अगले point के मैं बात करूँ तो यह है कि कभी कवार तो इन stars की potential AEW ने दिखाई और हमको पता है लोग कितने talented हैं लेकिन उनको उतनी highlight नहीं मिलती वो initial potential दिखाने के बाद यानि कि पहले तो दिखा दियागी यह बहुत बड़ी चीज होगी तोप होगी लेकिन उसके बाद उसके साथ कुछ किया नहीं For example, अगर मैं दू तीन example वो है Buddy Matthews, Malakai Black और Miro यह तीन लोग ऐसे हैं जिनको टॉप टॉप स्टार्ज होना चाहिए In fact, mid card में तो upper mid card में रहना चाहिए Champion होना चाहिए, सिरफ wrestling देने के लिए यहाँ पे नहीं है लेकिन AEW कभी उस चीज़ पे capitalize नहीं कर पाई, कभी उस चीज़ को use नहीं कर पाई अपने benefit के लिए, तो यह एक बहुत बड़ी problem है और I hope कि अब Ricochet के arrival के बाद वो चीज़ उनके साथ repeat ना हो Because Ricochet जिस level को WWE में नहीं ढूंड पा रहे थे वो clearly उनके लिए AEW में available है, अगर creative उनको back कर पाता है क्योंकि problem यह बन जाती है कि अगर बार-बार same चीज़ अलग-अलग superstar के साथ हो रही है तो fans उस चीज़ को उतना seriously नहीं लेंगे, वो सोचेंगे यह बन्दा भी आया और तीन महीने बाद इसके साथ भी कुछ नहीं होगा specially ऐसे ही reaction मिल रहे है रिकोशे के debut को तो I hope कि AEW इस चीज़ से सीखे कि अगर कोई talent आ रहा है तो उसको हम एक ऐसी story में तो रखें जो थोड़ी worth it हो मुझे पता है कि सबको main spotlight में नहीं डाला जा सकता पर फिर भी highlight देनी चाहिए जहां पर potential दिख रही है और final issue कि मैं बात करूँ तो यह है कि real life element को use करना और social media को trigger कर देना AEW की यह बहुत गंदी चीज़ रही है शुरू से कभी कभी अच्छा लग रहा था जब नहीं नहीं आये थे कि हम competition है हम तुमें better entertainment दे सकते हैं और वो बढ़िया लग रहा था starting में विकॉज उस time पे WWE भी कुछ इतनी खास नहीं चल रही थी लेकिन AEW का हर बार उस चीज़ को use करना ना ही सिरफ WWE के लिए लेकिन कुछ भी ऐसी real life में किसी superstar की चीज हुई है उसको लेके आना और उससे social media पे एक negative effect create करना उनका कोई फायदा नहीं कर रहा बेभी उनको लगता है कि लोग इसके बारे में बात करेंगे तो eyes हमारे product पे आएंगी लेकिन वो negative eyes आती हैं जो लोग आके उनको troll करके चले जाते हैं तो ये कुछ ऐसी चीज़े हैं जो मेरे साब से अभी भी issues है AEW के अंदर जो कि उनको fix करने पड़ेंगे धीरे धीरे विट time ताकि वो और जादा grow करके एक better company बन जाए लेकिन अब positives पे भी focus करते हैं because इसकी भी कमी मुझे recently नहीं देखी पहला positive और सबसे बड़ा positive है कि जैसे उन्होंने Swirl Strickland को एक AEW champion ही नहीं बलगी एक ऐसा superstar बना दिया जिसकी औरा काफी जादा है और ये word use ना हो आजकल ऐसा होने ही सकता Swirl Strickland जिस तरीके से वो drip उनकी दिख रही थी ना जो presence थी all इनकी entrance के बाद जब वो match से पहले ring में खड़े थे लग रहा था कोई champion है वो exact same चीज सिरह Swirl के साथ नहीं मैं और superstar के साथ भी होते हुए देखना चाहूंगा क्योंकि AEW का roster इतना talented है कि ये चीज करनी possible है उनको वो चीज पहुचना पड़ेगा वहां तक कुछ ना कुछ करना पड़ेगा कि और superstar भी ऐसी औरा वाले हों जिनको लोग देखके भी अब enjoy कर सकें अब भले स्वर्फ championship हार गए हैं लेकिन I don't think कि बिना title के लिए लोग उनको उतना support नहीं करेंगे और उसी चीज को कहते हैं औरा build करना वो एक बड़ा positive है इसके बाद बात करते हैं तो पहले AEW जैसा कि मैंने बोला अपने matches के लिए जाधा जानी जाती थी लेकिन अब ऐसा recently लग रहा है फिसले 1.5 महीने से especially कि storylines भी उतनी ही matter करती है जितने matches विगोज तुम एक 5 star classic match तो दे सकते हो लेकिन अगर उस match का कोई purpose ही नहीं है उस match के पिछे जाधा अची story ही नहीं है तो लोग care क्यों करेंगे हमें पता ही कि जो roster है वो classic matches देने में कोई कमी नहीं रखता है लेकिन उसको build करो उस point तक कि finally जब match हो तो लोग उसको overall appreciate करें और उसके लिए तालिया बजाए जो कि हमें Osprey और MJF की feud में Tony Storm और Mariah May की feud में और साथ की साथ Daniel Sun और Swerve की feud में देखने को मिला इसलिए मैं बार-बार बोलता हूँ कि ये 3 feud प्योर example है कि AEW कैसे अब अपनी storylines को उत्रा ही अच्छा बनानी कोशिश कर रही है जितने उनके matches भी है इसके बाद बात करते हैं तो Tony Khan ने recently कुछ change करा है अपने behavior के अंदर और जबकि press conference के बाद वो भी भी ऐसी चीज़ें बोल रहे हैं जिसमें trigger होगा उनको troll करा जाएगा लेकिन Tony Khan ने एक कदम पीछे ले लिया है social media से मलब वो directly किसी को call out नहीं कर रहे हर चीज़ का जवाब नहीं दे रहे और जबकि वो पूरे सुधरे नहीं है उनको सुधर जाना चाहिए बहुत ही जल्दी बिकॉस उनको ऐसे feel होना चाहिए के comparison में लोग आएंगे और फिर बोलेंगे कि भई तुम क्या बात में उचल रहे हो ट्रिपल हे इतने number कर रहा है उसने तो आज तक एक tweet नहीं करी इस बारे में में वह होती है टीवे डील्स अब टीवे डील्स जो हैं एव की पांच साल पहले साइन हुई थी 2019 में जब company स्टार्ट हुई थी और TNT के साथ उन्होंने पांच साल की डील जो साइन करी थी अब वो खतम हो रही है लेकिन Warner Brothers के साथ उसको renew करने वाले हैं और माना जा रहा है कि जो अगली पांच साल की डील आएगी वो double the money होगी जो पहले उनको मिला था इसका मलवे है कि जो network उनको लेना चारा है उसको बहुत ज़ादा hope उमीद और potential दीख रही है हमारे पास एक जगह है एक platform है अपना content बनाके दिखाने के लिए तो उससे बड़ी कोई और बात नहीं है यह एक बहुत important चीज़ है AEW के future में और उसके बाद pay-per-view और बाकी सारी चीज़ें जो इस डील के साथ आएंगी वो तो obviously benefit है एक और चीज़ जो AEW ने recently show करी है कि as a company जिसका नाम WWE रही है यह भी outside America जाके tickets बेच सकते हैं लोगों को attract कर सकते हैं because इनका product इतना अच्छा है और recently उन्हें अनौन्स करा कि 2025 में Grand Slam जो उनका show होता है वो ऑस्ट्रेलिया में stadium के अंदर होने वाला है तो यह जब कि obviously WWE पहले कर चुकी है और उनके लिए एक success रहा है अच्छी बात है कि AEW चीज़ को देखके डर नहीं रही पीछे नहीं हो रही वह भी अपने आपको challenge करना चाहते हैं कि हम भी ऐसा कर सकते हैं और अगर आप इस case में आके बोल रहे हैं वही की copy paste कर रहे हैं मुझे उस चीज़ से कोई च्छे show देखने को मिल रहे हैं साल में तो I am all in for that also तो यह भी एक ऐसा positive है जो AEW के आने वाले पांच सालों के अंदर मुझे लगता है कि उनको बहुत जादा benefit देगा अगर globally उनकी presence बढ़ जाए specially अगर इंडिया में भी वह आते हैं एक show करने के लिए तो मुझे लगता है बहुत लोग interested होंगे और finally अब अपने section में आते हैं जो कि मेरा review रहने वाला है कि क्या मुझे ऐसा लगता है AEW के बारे में अब मेरा final opinion क्या है मेरको लगता है कि अभी भी बहुत सारी ऐसी चीज बहुत कम है और अगर आए भी तो उस एक महिने के लिए आएंगे फिर गायब हो जाएंगे second point ये है कि long term focus रहना चाहिए company का और अगर मैं Tony Khan की बात मालनू कि अब locker room बढ़िया हो रहा है तो बहुत ये अच्छी बात है उसको maintain करके रखो बढ़िया है बई अगर उनके करूँगा जो best mega stars है तुमारे ओकाडा ओस्प्रे स्वर प्रायन ये सारी लोग जो भरे है MJF इनको इतना यूज करो जब तक उनकी potential तुमें दिख रही है जितना उसको तुम निचोड सकते उसको TV पर आके दे दो वेट मत करते रहो कि इस बड़े star की moment कब आएगी तुमार करना चाहिए उसको कि मैं कितना कमाल का champion हूँ और यह चीज recently हमने ओस्प्रे के साथ देखी और जब ओस्प्रे के साथ देखी तो भाई पहले यही लोग बोलते थे कि यह तो बस एक wrestler है इसका तो क्या ही है एक classic match देगा लेकिन इस MJF की feud के बाद मैं देख रहा हूँ कि कैस appreciation बढ़ गई यह Osprey की उनकी वो entrance के बाद लोग उनको अब assassin गुलाने लगे है और उस चीज को follow करने लगे है कि कि इस direction में Osprey भी जा रहा है तो वो एक बहुत बढ़िया बात है इसके बाद एक major point जिसको आप negative में भी ले सकते हैं मैंने देखा कि Chris Jericho और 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 ऐसे भाई लेकिन तुम्हें जरूरत नहीं है विकॉस तुम्हारे roster पे इतना कुछ है Chris Jericho को as a commentator रखो announcer रखो उनको as a manager रखो promo उनसे cut कर आओ all good लेकिन wrestling matches जब बात आती है तो नहीं होना चाहिए विकॉस वो शोप एक बड़े negative की तरह काम करता है इसके बाद next point जो मैंने यहा World Wrestling Entertainment WWE जो कर रही है उनको करने तो तुम्हें जो करना है तुम करो बहुत अच्छी बात है तुम बागे बढ़ पारे हो अच्छी चीज़ें कर पारे हो उस पर focus करो दूसरी तरफ क्या चल रहा है उस पर focus थोड़ा सा कम करना चाहिए और finally जो मैं बोलने वाला हूं give fans what they want सब अब से simple formula अपने company को अच्छा चलाने का जो लोग मांग रहे हैं social media demand कर रहा है वही अपने product पर रख दो लोग obviously भागते भागते तुम्हें देखने आ जाएंगे तो अब यहाँ पर मैं बात करता हूं कि क्या अब से आपको AEW के review देखने को मिलेंगे या फिर नहीं क्योंक के बाद और उसका answer है yes, because मैंने pay-per-view का calendar खोल के देखा तो अब September 7 को all out होगी literally बही 15 दिन में हमें नया pay-per-view देखने को मिल जाएगा I don't know उसकी build क्या रहेगी उसके बाद wrestle dream होगा जो कि Brian और स्वर्फ के hometown में है जैसा कि मैंने बोला Washington state में है October 12 को और full gear उसके बाद देख करने के लिए कि AEW क्या consistent रह पाई या फिर नहीं या यह उलू बना रहे हैं fans को एक बार अच्छा करते हैं उसके बाद wait कराते हैं पूरा साल गुमाने की all in कब आएगी तो वो भी idea लग जाएगा और उसके बाद देखेंगे कि क्या हम महां से continue करेंग या फिर नहीं बिकॉ पॉजिटिव है तो AEW की वीडियो भी continue रहेंगी on the channel अगर अपने हाथ तक वीडियो देखिए तो जैनूरली आप लोग केर करते हो professional wrestling के लिए आप दो मिनिट में इन चीज सुनके भागते नहीं हो तो आप जैनूरली केर करते हो professional wrestling के लिए और अगर आप जैनूरली केर कर तो आप देख रहे हैं रेसल इंडिया